हरि हे हरि हे Hari हे हरि।
Shri radheshyam. अब हम आज सुनेंगे रसोद्गार। रसोद्गार किसको कहते हैं? पहले रस क्या होता है? रस जब भी हमारे कुछ भाव ऐसे होते हैं जिसको जो हमारे अंदर कुछ ऐसे इमोशन आते हैं जिसको फील करके अलग ही फील आती है मन में, उसको रस कहते हैं। रस कई प्रकार के हैं, विभत्स, श्रृंगार, वात्सल्य, अई अनादि आदि रस के हैं। जो आप रस शास्त्र पढ़ेंगे, रस कई प्रकार के हैं। तो उसमें जो मूल रस है वो है श्रृंगार रस, जिसको माधुर्य रस कहते हैं, जिसको प्रेम रस कहते हैं। साहित्य की भाषा में श्रृंगार कहते हैं, भक्ति की भाषा में माधुर्य रस कहते हैं। तो उस माधुर्य रस के चारों तरफ ही बाकी रस डोलते हैं। तो आज क्या हुआ, चार sakhi श्यामला, विमला, अबला, मँगला, ये radharani से मिलने आई है। ये sakhi कौन है? ये स्वतंत्री है। स्वतंत्री मतलब ना ये radha के पक्ष की है, ना ये कृष्ण के पक्ष की है, लेकिन तब भी इनके मन में radha के प्रति प्रेम रहता है और ये कृष्ण को भी प्रेम करती हैं। अब आप बोलेंगे ऐसा कैसे? पक्ष मतलब होता है, देखो कुछ सखियां होती हैं जो radha की साइड लेती हैं, कुछ होती हैं कृष्ण की साइड लेती हैं, कुछ दोनों की लेती हैं समान भाव में, और कुछ होती हैं स्वतंत्र हैं, उनके मन में जब पड़ेगा वो तब आएंगे। तो स्वतंत्री हैं, ये स्वतंत्री sakhi हैं, स्वतंत्री sakhi ये। लेकिन इनके साथ radharani ये इन सखियों को बड़ा प्यारा करती है और ये भी radharani. क्यों? क्योंकि radha भी कृष्ण से प्रेम करती है, ये भी कृष्ण से प्रेम करती है। ये दोनों अलग अलग नायिका हैं। जैसे मंजरियाँ तो कृष्ण को प्रेम करती हैं इसलिए क्योंकि वो radha की प्रियतम है, लेकिन ये ऐसा नहीं करती, ये स्वतंत्र ही हैं। ये कृष्ण को पर्सनली भोगना चाहती हैं, लेकिन radha को ये बड़ा पसंद करती हैं। क्यों? क्योंकि ये समझती हैं कि हमारे कृष्ण radha से खुश होते हैं। तो ये radha से जाके पूछती हैं कि radha जी आपने रासलीला में क्या क्या अनुभव करा। तो आज ये आई हैं radha जी के द्वार पर, हम भी उसी sakhi भाव में, उसी sakhi सहचरियों के साथ इस lila में प्रवेश करते हैं। अरे श्यामला बिमला अबला मँगला हे रिहा, अरे श्यामला बिमला अबला मँगला आइलो राधार पाशे। यद्यपि स्वतंत्री तथापि राधारे प्राणेरो अधिक भाषे। तारा radha बोयार আর जाने ना सदाई जय राधे श्री राधे बोले।
प्राणेर अधिक भालोबासे, तारा radha बिने আর जाने ना। स्वतंत्री, यद्यपि स्वतंत्री की माना स्वतंत्री है, लेकिन तथापि radha रे प्राणेरो अधिक भाषे कि लेकिन तब भी radha रानी को अपने प्राणों से भी ज़्यादा प्रिय मानती हैं। ये समझना होगा, ये रस समझना होगा प्रिया प्रियतम का कि braj में मान लिया, देखो जो कृष्ण पक्षा की भी sakhi है ना हमें पास, चंद्रावली जी हैं जैसे, तो चंद्रावली जी भी क्यों radha रानी से विवाद करती हैं? इसलिए करती हैं क्यों radha से विवाद करेंगी और कृष्ण को उनसे दूर लेके जाएंगी तो radha को विरह होगा, तो उससे जो सुख प्रकट होगा वो आनंद प्रकट होगा, विरह को उसके वो आनंद देगा। इसी प्रकार आप पर्सनली कृष्णा को लव नहीं कर सकते वृंदावन उपासना में, आपको समझना होगा तत्व। आपको पति मानना है तो द्वारकाधीश को मानिए, लेकिन अगर आपको गोविंद चाहिए तो आप braj का कृष्ण चाहिए तो आपको राधिका की शरण लेनी पड़ेगी, बिना radha की शरण आए वो आपको नहीं मिलेगा वो रस। इसीलिए समय ये हमें हरदम जय राधे जय राधे बोलती हैं। और अब देखो radha रानी ने इनको कितना मान दिया, ये जैसी ही चारों सखियाँ आई हैं, देखी सुबदनी उठिलाए बोनी, मिलाए गलाय धरी, अनेक जतने रतन आसने बसालो आदर करी, যতন করে তলে বসাইল। আমাদের বৃষভানু rajnandini ভক্ত গৃহে এসে বলে, বৃষভানু rajnandini ভক্ত গৃহে এসে বলে, যতন করে বসাইল। अरे अरे कृष्ण भक्त घर आए हैं, भक्तों की महिमा जानी है। नमो वांछा कल्पतरुभश्च कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। अरे भक्तों के बिना कैसे मिलेंगे shyamsundar, बिना संतों के संग कैसे मिलेंगे shyamsundar. तो आज radha रानी ने भी देखा है, अरे कृष्ण भक्त आए हैं, कृष्ण के चाहने वाले आए हैं, मैं इन्हें आसन देती हूँ। रत्न के आसन पर विराजमान कराया है प्यारी जी ने चारों सखियों को, और चारों सखियों से उनका कुशल मंगल पूछा है। चारों सखियों ने को देखा है तो उनसे कहा है कि हे चंपक लतिका, हे श्यामला बिमला, हे अबला मंगला, तुम मेरे घर आई हो, आज तो दिन तो अमार भालोई जाबे, दिन तो अमार भालोई जाबे, प्रभात कृष्ण भक्तिर दर्शन पेलाम तोरा नित्य नित्य एमनी आसे, दिन तो आमार भालोई जाबे।
आज तो मेरा दिन बहुत बढ़िया जाएगा। सुबह सुबह मैंने कृष्ण भक्त के दर्शन कर लिए। हे श्यामला, हे अबला, मंगला, बिमला, कृपया करके आप रोज आया करिए, आप रोज आया करिए, आप रोज आया करिए। फिर इसके बाद उन सखियों ने radha रानी से बहुत ही प्रेम भरे वचन कहे हैं, कुशल मंगल पूछा है और अब रजनी विलास पूछेंगी। रजनी विलास में क्या क्या हुआ प्यारी जी बताएंगी, उसकी कथा हम अगले वीडियो में सुनेंगे। तब तक के लिए Shri radheshyam.